नुश्कार मैं हूँ अजयादव और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूज वेल दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सबी का हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन न्यूज में आज का ये बेहत खास प्रोग्राम स्टार लाइफ में आप सबी के बीच लेकर हाजिर हूँ जहां स्टार लाइफ में मैं आप सबी से बात करता हूँ एक स्टार के बारे में उससे जुड़ी कुछ खबरों के बारे में और साथ ही आपको बताता हूँ कि कैसे कोई स्टार लगातार खबरों का सिलसला बना होता है आज आप जानने वाले हैं एश्वरया राय बच्चन के बारे में अभिशेग बच्चन के बारे में और आध्या बच्चन के बारे में और इनसे जुड़ी कौन कौन सी खबरे आखिरकर बॉलिवुड गलियारों में वाइरल हो रही है सबसे पहले आपको यह जानकारी दें कि सबसे बड़ी खबर इन दिनों चल रही है अभी शेख बच्चन को लेकर जो की उनके करियर को लेकर है जिहां कहा जा रहा था कि प्रियांका चोपड़ा के साथ वो एक फिल्म में नज़र आएंगे जिसमें जायरा वसीम भी नज़र आएंगी और इसके लावा खबर ये भी रही कि इस फिल्म में पिता बनने वाले हैं अभी शेख बच्चन लेकिन जहां एक तरफ रोख लगा दी है एश्वर्या ने अभी शेख के पता बनने पर इस फिल्म में तो हैं खबरी ये भी वारल हो रही है कि प्रियांका चोपड़ा के कारण एश्वर्या को परिशानी हो रही है अभी शेख के इस फिल्म को करने कर दो क्या है ऐसी कुछ खास रिपोर्ट क्या है ये माजरा आप जानेंगे इस खास रिपोर्ट में और आप ये भी जानने वाले हैं कि कैसे आराध्या बच्चन लगातार ही खबरों में रही कैसे आराध्या बच्चन जो है मायश्वर्या के साथ वक्त वक्त पर स्पोट की जात और कैसे लगातार ही कुछ तस्वीरे कुछ वीडियोस दोनों के वारण होने लगती हैं आप यह भी जानने वाले हैं आज की कैसे एश्वर्या राय बच्चन खुद खबरों में हैं जहां जहां पिता की एक तस्वीर पोस्ट कर भावक हुई थी एश्वर्या तो महीं ऐसी जो अश्वर्या को लेकर वाइरल हो रही हैं डाली नजर इन पर वालबीते काफी दिनों से प्रयांका चोपड़ा काफी सारी खबरों में बनी हुई हैं अपनी शादी को लेकर जोकी उनके र्यूमर्ड बॉयफ्रेंड और सिंगर निक के साथ आ रही हैं तो यह आपको यह खान, गौरी, अक्षे और ट्विंकल खना का नाम शामिल हैं जो कि प्रयांका चोपड़ा पर ऐसे आरोप सामने आ चुके हैं इन्हीं को लेकर तो हुई आप एसी में एश्वर्या को प्रयांका के साथ अभिशेक के काम करने से दिक्कत आ रही हैं आपको यह जानकर हैरानी होगी लेकिन यहां हम जिस एक्ट्रेस की बात कर रहे हैं वो प्रयांका ही है और एक ख़बर की अनुसार बताए जा रहा है कि एश्वर्या ने अभिशेक को प्रयांका के साथ फिल्म करने से मना कर दिया है और यह भी बताया जा रहा है कि इसके पीछे एक बड़ी वज़ा ये भी है कि फिल्म में अभी शेक को पिता बना है और एश्वर्या नहीं चाहती है कि वो फिल्म में पिता बने लेकिन खबर ये भी रही कि प्रयांका के कारण ही एश्वर्या ने अभी शेक को एफ फिल्म करने से मना कर दिया जहां आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं अराध्या का एक वीडियो जहां उनको देखा गया मा एश्वर्या के साथ यहां यह जो वीडियो आप देख पा रहे होंगे वो कांस के दौरान का है साथी साथ इसके लावा हम आपके लिए एक शौकिंग खबर भी लेकर रहे हैं जहां खबरे आ रही हैं कि एश्वर्या बेटी अराध्या पर चीकते दिखी जहां अराध्या कई बार मां एश्वर्या को परिशान कर देती है तो है इस बार भी अराध्या को एश्वर्या ने डाट दिया ऐसी खबरे लगातार ही वाइरल रही जहाँ एरपोर्ट के अंदर एश्वर्या ने अराध्या को डाटा जी हाँ जहाँ टेड़ा टेड़ा चल रही थी वो तो हैं आपको ये भी बता दें कि एश्वर्या राध्या को घीस्ते भी देखी ऐसे भी खबर आई बच्चे अकसर ऐसा कर देते हैं जिस वजा से पेरेंट्स को ऐसा करना पड़ जाता है और इस बार भी आराध्या को ऐसा ही करना पड़ा होगा आपको ये बता दें कि इसके लावा एश्वर्या राय बच्चन काफी सारी खबरों में बनी हुई है अपने फिल्म फनने खाको लेकर बॉले उट की ब्यूटी कुईन एश्वर्या राय बच्चन के लिए साल 2017 बिलकुल भी अच्छा नहीं रहा जिहां जहां साल की शुवाद में यानि की 2017 की शुवाद में एश्वर्या के पता ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया था तुह ही लगभग पूरे साल ही एश्वर्या का वर्क फ्रेंट और साथ ही एश्वर्या की परसनल लाइफ अच्छी नहीं रही जहां जहां ना तो पूरे साल में ऐश्वरया की कोई फिल्म आए और साथ ही ऐश्वरया परसनली भी काफी दिक्कतों का सामना कर रही थी खेराली में Father's Day के मौके पर ऐश्वरया ने फिर से अपने पिता को याद किया है जहां एश्वरया ने पिता की तस्वीरों को सांजा किया है जहां पिता की तस्वीरों को सांजा करते हुए भावग होती नजर आई एश्वरया तो हुई एश्वरया की तस्वीरे जहां आप हमारे इस रिपोर्ट में देख पा रहे होंगे साथ ही आप ये भी देख रहे होंगे कि आज भी ऐश्वर्या अपने पता को कितना मिस करती है कितना ही याद करती है तो अगर बात की जाए ऐश्वर्या के आगामी प्रोजेक्ट्स की तो जल्द ही ऐश्वर्या फिल्म फने खां में निज़र आने वाली है एश्वर्या रायवच्छन एक ऐसा नाम जिसने बॉलेवड में अलग ही पहचान बनाई आपको आज हम एश्वर्या की परसनल लाइफ से जुड़े कैसे वाक्य के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपको दंग कर देगा जी हाँ एश्वर्या की शादी की आज हम अपने इस खास रिपोर्ट में बात करने वाले हैं अब आप सोच रही होंगे कि आखिरकार एश्वर्या की शादी जो 11 साल पुरानी हो चुकी है 11 साल पहले जहां ऐश्वर्या शादी कर चुकी हैं तो वहीं इसकी बात आज क्यूँ तो बता दें आपको कि ऐश्वर्या की शादी में वी एक ट्विस्ट रहा द्रसर ऐश्वर्या मांगलिक थी और अभिशेक से शादी करने से पहले उने किसी और से ही शादी करनी पड़ी खबडों के अनुसार तब ऐश्वर्या ने पेड़ के इड़ गिर्द फेरे लिये थे ताकि उनका मांगलिक दोश मिट सके जिहां तबी से ही ऐश्वरया की सी पहली शादी की खबरे वारल होने लगी और उनकी हर सालगरा पर ये खबर सामने आही जाती है इसके पीछे था एश्वर्या का मांगलिक दोश खेरव एश्वर्या राय एक बार फिर से परदे पर धमाकेदार वापसी करने के लिए पूरे तरीके से त्यार है जिहां एश्वर्या जल्द ही फन्य खां में नजर आने वाली है और खबर ये है कि फिल्म तीन अगस्त को रिलीज होगी बॉलेविट की ब्यूटी कुईन एश्वर्या राय बच्चन बीते काफी दिनों से ही काफी सारी खबरों में है अपने फिल्म फन्य खां को लेकर जिहां एश्वर्या की ये मच अवेटट फिल्म आप दे रही है बर्दे पर 10 तक 3 अगस्त को जिहां खबर हैं कि 3 अगस्त को ही फिल्म रिलीज होने वाली है गौर हो कि एश्वर्या माँ बनने के बाद याने की अरादय के जन्व के वाद फिल्मों में जादा नहीं दिखी साथी साथ एदिले मुश्किल के लावा एश्वर्या की किसी भी फिल्म की बाद नहीं की गई और तो और एश्वर्या का रोल भी बहुत ही कम था एधिले मुश्किल में तो हैं इसके अलावा एश्वर्या के इंटिमेट सीन्स को लेकर भी काफी बवाल मचा था किर अब काफी उमीदे की जा रही है एश्वर्या की फिल्म को लेकर जो की एधिले मुश्किल है अगर बात की जाए इस फिल्म की स्टार कास्ट की तो इस फिल्म में एश्वर्या के अलावा अनिल कपूर और साथी साथ नजर आने वाले हैं राजकुमार राओभी यह दो एश्वर्या और अभीशेख बच्चन बॉलिवुट के एक ऐसे कपल हैं जो की जादा वदादों में नहीं पड़ते हैं लेकिन आपको आज की एक खबर जान कर हैरानी होगी क्योंकि हाम जिस एक्ट्रेस की बात कर रहे हैं वो और कोई नहीं बलकि प्रयांका चोबडा हैं जिनके साथ इस बार एक नई कॉंट्रोवसी सामने आई हैं अभीशेख ऐश्वर्या की एक खबर के अनुसार बताया जा रहा है कि ऐश्वर्या ने अभीशेख को प्रयांका के साथ फिल्म करने से मना कर दिया है ये भी बताया जा रहा है कि इसके पीछे एक वाड़ी बज़ा ये है कि इस फिल्म में अभिशेक को पता बनना है और इस बात को लेकर एश्वर्रा थोड़ी अर्चनु में है आने वाले फिल्म आईशा से पहले प्रयांका और अभिशेक बच्चन दोस्ताना द्रोणा जैसी फिल्मों में साथ नजर आ चुके हैं ऐसे में सवाल ही उठता है कि आखिर जब एश्वर्रा को अचानक से ऐसे क्यों दिक्कत हो गई तो होई आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दरासल एक बार इस सूपर हिट जोड़ी को साथ देखा जा सकता था फिल्म आईशा में साथी साथ आईशा फिल्म एक लड़की की कहानी है जिन्हें 13 साल की उमर में गंबीर बिमारी होती है और 18 साल की उमर में उस लड़की का निधन हो जाता है इस फिल्म में जहां अभीशेक और प्रियांका को एक दूसरे के अपोज़ेट कास्ट किया गया था वह इस फिल्म में आईशा के किरदार में दंगल फिल्म जायरा वसीम नजर आने वाली है और ऐसे में एश्वर्या का माना है कि इस फिल्म में पूरा ध्यान जायरा पर होने वाला है इसलिए अभिशेक को इस फिल्म को छोड़कर मनमर्जिया फिल्म में काम करना चाहिए बताया यह विचा रहा है कि अभिशेक फिल्म में इसे जुड़े अपनी सारे फैसले अपनी पतनी एश्वर्या से पूछ कर लेते हैं इसे में अभिशेक के पापा बनने पर रोख एश्वर्या ने जो लगाई है इसका खुलासा आने वाले दिनों में होगा जब फिल्म को लेकर अभिशेक कुछ ऑफिशली अनौन्स करेंगे पर दोस्तों जाना आप सभीने कैसे है आज स्टार लाइफ प्रोग्राम में मैंने आपको अभिशेक बच्चन से लेकर एश्वर्या राय बच्चन तक और साथ ही साथ प्रयांका चोपड़ा से जुड़ी जो खबर आ रही थी अभिशेक और एश्वर्या के बीच की जी हाँ प्रयांका चोपड़ा का जब भी नाम सामने आता है तो अक्सर बात की जाती है उनके हॉलिवड करियर की तो वहीं बॉलिवड में फिर से धमाकेदार वापसी करने को लेकर वो तियार है जहाँ सल्मान खान के फिल्म भारत के साथ वो नज़राएंगी तो होई अभिशेक बच्चन के साथ जो उनकी फिल्म सामने आ रही है अब देखना होगा कि ये फिल्म आभी पाती है परदे पर या फिल्म नहीं क्योंकि अब विशेक के रोल को अभी तक कहीं न कहीं फाइनलाइज नहीं किया जा रहा है जहां एश्वर्या जो हैं पूरा पूरा ध्यान रख रही है विशेक के इस रोल का विशेक के पिता बनने का तो होई आपने ये भी जाना होगा कि कैसे प्रयांका चोपडा से जुड़ी कई क अंका ने फिल्म की थी और साथी साथ फिल्म की थी उन्होंने अक्षे के साथ तो खबरे ये वारण रही कि कहीं ना कहीं दोनों की पत्नियों को परिशानी हो रही है और ऐसी ही परिशानी अफ फिर से देखने को मिली है ऐश्वरया के साथ भी वह दोस्तों आपने ये भी जा आश्वरया ने अपने पैता की एक तस्वीर संजगी जानकरी देते चलें आपको कि एश्वरया अब शोशल मीडिया हेंडल्स के जरीए सभी की भी जुड़ चुकी है जहां आए दिन वो कोई ना कोई तस्वीर शेयर करती रहती है और उस पर फैंस की प्रतिक्रिया आती रह अपने इप जाना होगा कि कैसे एश्वरया रगातार खबरों में हैं अपनी फिल्म फने खांको लेकर जिहां इसमें उनके साथ राजकुमार राओ और अनिल कपूर नजर आने वाले हैं वेल दोस्तों यह था मेरा आज का बेहत खास प्रोग्राम स्टार लाइफ जिसमें आज आपने जाना कि कैसे एश्वरया अविशेक और तमाम कुछ ऐसी रिपोर्ट्स रहीं जो कि वारण रहीं आज के इस प्रोग्राम में इतना ही बॉलेवर्ट से जुड़ी तमाम रिपोर्ट्स के लिए स्टे टून टू आर चनल नेक्सनेंग निउस और हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें